जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे। तो प्यारे बच्चे, स्टैटिक जीके की इस क्लास में जिसमें हम आज स्पोर्ट्स को शुरू करने जा रहे हैं, खेल को शुरू करने जा रहे हैं, और खेल में आज की पहली क्लास है आपकी ओलंपिक खेल से, ठीक है। तो ध्यान से सारे जितने भी फैक्ट्स हैं आप लोगों को बहुत अच्छे से देखने, नोट डाउन करने, नोट डाउन करेंगे बहुत अच्छे से। बहुत बढ़िया। खुशबू कुमार, सुमरन, वंदना यादव, नकुल दिवाकर, प्रकाश कुमार, चांदनी एजी, लकी मौर्य, सुंदरम पटेल, पूजा सिंह, सभी दोस्तों का स्वागत है और एकदम दिल से स्वागत है। अरे थोड़ा मुस्कुरा मुस्कुरा तो लिया करो यार, हैं। ठीक है भाई, नमस्ते। कार्तिक पवार गुजर, सरचना, श्वेता, सगुन के चौधरी, दीप, रख हौसला वो मंजर भी आएगा। <laughs> ठीक है भैया, रख लेंगे। <laughs> चलो भैया शुरू करते हैं क्लास को। ओलंपिक गेम्स, ठीक है, हमेशा क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बड़े ध्यान से नोट्स बनाना जो बनाएंगे। ओलंपिक खेलों की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्यारे बच्चे ओलंपिक दिवस की। किसकी? ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? ओलंपिक दिवस को 23 जून को। कब मनाया जाता है? 23 जून को। लेकिन इसकी शुरुआत कब से हुई थी ओलंपिक दिवस? तो नोट करना, ओलंपिक दिवस मनाने की शुरुआत, ओलंपिक दिवस मनाने की शुरुआत 1948 से हुई, यानी हमेशा से नहीं मनाया जाता था। ओलंपिक दिवस मनाने की जो शुरुआत हुई है वो शुरुआत हुई है प्यारे दोस्त 1948 से। कब से हुई है शुरुआत? 1948 से। When was started from 1948, ठीक है, पहली बात। प्राचीन ओलंपिक खेल यूनान के ओलंपिया शहर में 776 ईसा पूर्व में खेले गए थे। कब? प्राचीन, पुराने वाले 776 ईसा पूर्व में खेले गए थे। प्राचीन ओलंपिक खेल एक ही बार हुए। रोम के राजा थियोडोसियस के आदेश के कारण इन खेलों का आयोजन बंद कर दिया गया। यानी पुराने हुए आज से लगभग, अगर हम बात करें आज से लगभग 2700 साल पहले, और एकदम एग्जैक्ट फिगर की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे तो आज से दो हज़ार अट्ठानवे साल पहले ये हुए थे। ठीक है, कोई दिक्कत इस बात में? क्या बोला मैंने? दो हज़ार सात सौ अट्ठानवे, हाँ इतना ही बनेगा, छिहत्तर में बाईस जोड़ लेंगे। ठीक है, तो किसने बंद करा दिया? रोम के राजा थियोडोसियस के आदेश के कारण इनको बंद कर दिया गया। अब बात करते हैं जो आज के ओलंपिक खेल हैं, आधुनिक ओलंपिक खेल। तो याद रख लेना, आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में।
फ्रांस के पियरे डी कोबार्टिन के प्रयासों से यूनान के एथेंस शहर में हुआ। तो कौन से शहर में आयोजित हुए थे? एथेंस में, यूनान में। कौन वो व्यक्ति थे जिन्होंने प्रयास किया? तो पियरे डी कोबार्टिन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन थे? पियरे डी कोबार्टिन। कौन से देश के थे? फ्रांस के निवासी थे। एसएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, पियरे डी कोबार्टिन किस देश के निवासी थे। तो इतने बड़े गेम्स को किसी व्यक्ति ने शुरू किया तो महत्वपूर्ण व्यक्ति तो है, तो क्या बोलोगे? ये फ्रांस के थे। अब प्यारे बच्चे यहां पर आप नोट लिखेंगे, ओलंपिक खेलों का उद्देश्य क्या है। ओलंपिक खेलों का उद्देश्य, जो Olympic Games हैं इनका उद्देश्य क्या है, क्यों कराए जाते हैं ओलंपिक खेल? तो इनका उद्देश्य मेरे दोस्त आप लोग याद रख लेना, संघर्ष जो है वो जीत से अधिक महत्वपूर्ण है। संघर्ष जीत से अधिक महत्वपूर्ण है। संघर्ष जीत से अधिक महत्व, क्या बोलेंगे, महत्वपूर्ण है। क्या बोलेंगे? Struggle is is more important than the victory. बात समझ में आई? और ये आपकी जिंदगी में भी अप्लाई होता है। तो आप जब जीत जाएंगे, जीत जाने का मतलब है आप कोई सोच करके चल रहे हैं, अभी जैसे आप परीक्षा की तैयारी को आधार बना करके चल रहे हैं कि आपको सेलेक्ट होना है, आप अपना प्रीलिम्स जो दिसंबर में होगा बहुत बेहतर देंगे। लेकिन प्यारे बच्चे जब आप जीत जाएंगे, उस जीत से ज्यादा महत्वपूर्ण है आपने इसकी तैयारी के लिए जो स्ट्रगल की है, कितने डेडिकेटेड आप इसके लिए रहे हैं, कितनी मेहनत आपने की है, वो आपको सिलेक्शन तक लेकर के जाता है। इसीलिए हमेशा जीत से ज्यादा महत्वपूर्ण होता है आपका क्या, स्ट्रगल, संघर्ष। तो इन्होंने भी क्या उद्देश्य ओलंपिक खेलों का यही है, संघर्ष जीत से अधिक महत्वपूर्ण है, हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। संघर्ष जीत से अधिक महत्वपूर्ण है, कभी उद्देश्य नहीं भूलना है। अब आते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है, क्या बोलते हैं इसको? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी। क्या बोलोगे? अंतर्राष्ट्रीय Olympic committee, international Olympic committee. इसको कब स्टैब्लिश किया गया था? 23 जून। 23 जून क्या है इसका प्यारे बच्चे? ओलंपिक दिवस हो गया। और अठारह सौ चौरानवे, एटीन नाइंटी फोर को इसकी स्थापना हुई। और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो मुख्यालय है वो लुसाने स्विट्जरलैंड में है। कहां पर है? लुसाने स्विट्जरलैंड में है। जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो थॉमस बाक हैं। बाक भी बोलते हैं, बाक भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? विष्णुगुप्त का दूसरा नाम क्या है? प्यारे बच्चे अभी विष्णुगुप्त नहीं चल रहा है, विष्णुगुप्त बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं उनको? भारत का मैकियावेली, चाणक्य बोलते हैं हम उनको, ठीक है, कौटिल्य बोलते हैं। वो टॉपिक नहीं, आप प्लीज टॉपिक पर आए।
क्या बोलेंगे? ये याद रखेंगे। तो क्या बोलेंगे? आधुनिक ओलंपिक समिति की स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे। लेकिन प्यारे बच्चे, अभी मैंने आपको क्या बताया था कि जो शुरुआत हुई थी, खेलों की शुरुआत, तो पहले कमेटी बनी 1894 में और स्थापना हुई अठारह सौ चौरानवे में, और खेल जो शुरुआत हुई अठारह सौ छियानवे से हुए। ठीक है, चलेंगे भाई आगे। अगली बात पर आते हैं प्यारे बच्चे, हम थॉमस बॉक्स से हो गए। ओलंपिक फ्लैग की बात करते हैं, बड़ा डाउट रहता है बच्चों को। तो ध्वज की अगर हम बात करें, ओलंपिक ध्वज के मध्य में पांच चक्र एक दूसरे से मिले हुए दर्शाए गए हैं। अरे भाई मैंने इस पे इमेज लगवाई थी, इमेज कहाँ है उससे पूछ के आओ रवि से, इमेज वाली फाइल कहाँ है। ओलंपिक ध्वज की हम बात करते हैं, ध्वज के मध्य में, तुमने ही तो गलत नहीं लगा दी,
हम्म, मैं देख रहा हूँ एक बार ना आई तभी डिलीट कर दी दूसरी वाली।
देख लो एक बार,
सात बारह बज के सात मिनट।
ये दूसरी वाली फाइल है नहीं है तो उसको लगाओ ना, फ्लैग तो तभी दिखेगा। एक मिनट देना प्यारे बच्चे, है ना, इन्होंने दूसरी फाइल लगा दी है तो अभी, बस एक मिनट में इतना आप लोग बता सकते हैं आप सब कैसे हैं। अभी तुम्हारे कमेंट भी नहीं दिख रहे हैं मुझको,
मैं
बस तीस सेकंड में लग जाएगा, लगा दो।
वो ये वाली डिलीट
तो इतने मैं आपको बता देता हूं, ओलंपिक जो ध्वज है, ओलंपिक ध्वज के मध्य में पांच चक्र हैं, एक दूसरे से मिले हुए दर्शाए गए हैं। कैसे दर्शाए गए हैं? एक दूसरे से प्यारे बच्चे वो मिले हुए दर्शाए गए हैं। कैसे दर्शाए गए हैं? एक दूसरे से, सॉरी गलत बना दिया मैंने, एक दूसरे से मिले हुए दर्शाए गए हैं। ठीक है, जो विश्व के छह महाद्वीपों को दर्शाते हैं। तो ओलंपिक ध्वज में कितने महाद्वीप हैं? छह महाद्वीप। कौन सा महाद्वीप नहीं है? अंटार्कटिका महाद्वीप नहीं है, क्योंकि वहां के लोग खेलते नहीं है, ठीक है, क्योंकि वहां पर लोग ही नहीं है अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट पर आपके। तो कितने महाद्वीपों को दर्शाते हैं? छह महाद्वीपों को दर्शाते हैं। ठीक है,
काट
और उसमें से नीला किसको दर्शाएगा? लगा दें एक बार।
नॉट नॉट ये इधर नीचे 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 ये।
अरे भैया दिवाली तो हटा लो, अब दिवाली तो चली गई, होली का लगाओ। <laughs>
सर भवन ये वाली।
पक्का यही है?
हम्म।
ठीक है, देखो भाई वापस आएंगे। तो मैंने बोला ओलंपिक ध्वज की हम बात कर रहे थे, तो ओलंपिक ध्वज कितने महाद्वीपों को दर्शाता है? छह महाद्वीपों को दर्शाता है भैया। कितनों को? छह महाद्वीप को दर्शाएगा। कौन सा महाद्वीप को ओलंपिक ध्वज में नहीं दर्शाया गया है? तो वो अंटार्कटिका है। कौन सा है? अंटार्कटिका है। ठीक है, नीला किसको दर्शाता है? नीला ये यूरोप को दर्शाता है। नीला किसको? यूरोप को। ठीक है, काला अफ्रीका, ब्लैक महाद्वीप। ठीक है, ये क्या अंध महाद्वीप भी इसको बोलते हैं। तो ये किसको है? अफ्रीका को। किसको दर्शाएगा? अफ्रीका को। लाल किसकी बात करते हैं? नॉर्थ और साउथ। ऐसा कौन सा रंग है जो आपका जो दो महाद्वीपों को दर्शाता है तो वो लाल रंग है, जो दो महाद्वीप नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को दर्शाता है। ठीक है, येलो की बात करें, ये मरीज को दर्शाता है, एशिया, एशिया, ठीक है। चलो भाई, अगर हम बात करते हैं किसकी, ग्रीन की, ये ऑस्ट्रेलिया को दर्शाता है। किसको? ऑस्ट्रेलिया को, ठीक है। तो कितने महाद्वीप हो गए? छह महाद्वीप हो गए। रंग कितने हो गए अब तक आपके? छल्लों के रंग पांच हो गए। लेकिन मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे कि जो ध्वज है, जो ध्वज है ओलंपिक, उसमें कुल रंग कितने हैं? तो याद रख लेना, छल्लों के रंग पांच हैं और जो बैकग्राउंड है वो व्हाइट है। तो बैकग्राउंड कैसा है? वो व्हाइट है। तो हमेशा याद रख लेना है प्यारे बच्चे, रंग छठा कौन सा है? वो सफेद है, ठीक है। क्या बोलेंगे? छठा कौन सा है आपका प्यारे बच्चे? छठा है आपका, ध्यान से देखेंगे, ओलंपिक ध्वज में कुल छह रंग हो गए और सफेद रंग की क्या हो गई? पृष्ठभूमि। लेकिन छल्ले कितने हैं? वो पांच रंग के हैं, ये हमेशा याद रखें। छल्ले कितने रंग के हैं? वो पांच रंग के हैं, ठीक है। कितने रंग के हैं छल्ले? वो पांच रंग के हैं दोस्त, ठीक है। कितने रंग के हैं? पांच रंग के हैं। यह ध्वज, ओलंपिक ध्वज किसने बनाया था? कोबार्टीन। अब एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ, कोबार्टीन कौन से देश के थे? कोबार्टीन कौन से देश के थे? तो आप कहेंगे कोबार्टीन भैया जी ये फ्रांस के थे। कहां के? फ्रांस के थे। यह ध्वज पहली बार 1920 में एंटवर्प ओलंपिक में फहराया गया। तो ध्वज जो पहली बार आपका शामिल किया गया, कौन से ओलंपिक में शामिल हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, 1920। तो ध्वज कब? एंटवर्प 1920 के ओलंपिक में फहराया इसको गया। ध्वज का जो उद्देश्य है, ध्वज का उद्देश्य है सीटीएस, अल्टीएस, फोर्टियम और कम्युनिटर। कम्युनिटर हमेशा से नहीं था। ये जो कम्युनिटर वर्ड है ये जुड़ा प्यारे बच्चे 2021 में जुड़ा है और बहुत बार पूछा जा रहा है आपका, आप देख रहे होंगे जो परीक्षाओं में, 2021 में टोक्यो ओलंपिक में ये जुड़ा है। तो आपसे पूछा जाएगा जो ओलंपिक ध्वज का उद्देश्य है, जो पर्पस है इसका, उस पर्पस के लिए जो चौथा वर्ड जोड़ा गया है कम्युनिटर, जिसका अर्थ होता है साथ साथ, साथ साथ। तो ये प्यारे बच्चे कौन से ओलंपिक में जोड़ा गया है? टोक्यो में जोड़ा गया है। देखें ध्यान से, सीटीएस का मतलब तेज, ऊंचा, बलवान और कम्युनिटर का अर्थ क्या है? साथ साथ, साथ साथ, ठीक है। तो ये ध्वज का उद्देश्य हो गया। ऐसे ही बात करते हैं हम ओलंपिक मसाल की। क्या आप मुझे बता सकते हैं ओलंपिक मसाल किस मंदिर के सामने जलाई जाती है?
कौन सा मंदिर है वो? यूनान का कौन सा प्रसिद्ध मंदिर है जिसके सामने इस मसाल को जलाया जाता है? पहले तो इसको प्यारे बच्चे किसके सामने? सूर्य की किरणों से हेरा मंदिर के सामने जलाया जाता है। कौन से मंदिर के सामने? हेरा मंदिर के सामने सूर्य की किरणों से जलाया जाता है। लेकिन ओलंपिक मसाल की शुरुआत कब हुई है? 1928, 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक से। ये बहुत महत्वपूर्ण ओलंपिक है क्योंकि यही ओलंपिक है जब भारत ने अपना पहला गोल्ड ओलंपिक में जीता है। भारत की हॉकी टीम ने अपना पहला गोल्ड तभी जीता और तभी शुरुआत हुई थी अपने उस वाले ओलंपिक में ही ओलंपिक मसाल की, ओलंपिक टॉर्च की। आप देख रहे होंगे ओलंपिक मसाल। तो पहले तो ये आपका हाथ वाली नहीं हुआ करती थी कि हाथ में लेके चल पाए, तो पहली बार मसाल मीनार के ऊपर जलाई गई थी सूर्य की किरणों के लिए हेरा मंदिर में। और आधुनिक जो मसाल है, जो मॉडर्न टॉर्च है, ये 1936 से शामिल हुई है। कब से? 1936 से। कोई दिक्कत? 1936 से ये शामिल हुई है। इस मसाल को खेल शुरू होने के कुछ दिन पूर्व यूनान के ओलंपिया में हेरा मंदिर के सामने सूर्य की किरणों से, मतलब ऐसे नहीं है तिल्ली से आग लगा दिया आपने, नहीं माचिस की तिल्ली से, तो क्या बोलेंगे, ओलंपिया में हेरा मंदिर के सामने सूर्य की किरणों से प्रज्वलित किया जाता है। और इसी ओलंपिया, जो कि ओलंपिया पर्वत भी है, एक ओलंपिया माउंटेन भी है, इसी की वजह से नाम रखा था इन गेम्स का Olympic Games. ठीक है, Olympic Games. ओलंपिक खेलों का टीवी पर प्रसारण कब से शुरू हुआ है? एसएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, 1960। तो मैंने बोला 1920 में प्यारे बच्चे ध्वज हो गया, फ्लैग हो गया, फ्लैग। टॉर्च कब शामिल हुई? आप लोग बोलेंगे 1928 में, 1928 में। ठीक है, ओलंपिक खेलों का टीवी पर प्रसारण। ओलंपिक मेडल देने की शुरुआत कब से हुई है? शुरुआत में नहीं, ये मेडल जो मिलते हैं, गोल्ड मिलता है, सिल्वर मिलता है, ब्रॉन्ज मिलता है, तो ये मेडल देने की शुरुआत 1904 से हुई। ओलंपिक शुभंकर, हर खेलों का एक शुभंकर होता है, ये बात जानते हो, यस और नो? जैसे टोक्यो ओलंपिक का था मिराइतोवा। एक बार सारे बच्चे बताएंगे आप इस बात के बारे में जानते हैं या नहीं? हर गेम का एक क्या होता है, शुभंकर होता है, मैस्कॉट होता है। तो ओलंपिक जो शुभंकर शामिल किया गया ये 1968 से शामिल किया गया। कब से? 1968 से। पहली बार का सब कुछ महत्वपूर्ण है ओलंपिक के लिए। और पहला जो शुभंकर था प्यारे बच्चे, अगर हम बात करें कि पहला शुभंकर कौन सा आपका रहा था, तो हम कहेंगे इसमें कि भैया इसका भी कुछ नाम होगा। तो अगर हम नाम की बात करते हैं ओलंपिक शुभंकर की, तो ये था ग्रेनोबल, ग्रेनोबल सूस इसको नाम दिया गया था, ग्रेनोबल सूस। ठीक है, ये ओलंपिक आपके हुए थे मैक्सिको सिटी में। कहां हुए थे? मैक्सिको सिटी में हुए थे।
उन्नीस सौ अड़सठ में जब पहली बार शुभंकर शामिल किया गया, जैसे पूछा जाता है एशियन गेम्स, आप लोग जानते हैं एशियन गेम्स कब हुए थे? पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में, तो तब शुभंकर नहीं था। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि दूसरी बार भारत में एशियन गेम्स कब हुए? तो पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन दिल्ली में हुए, लेकिन पहली बार शुभंकर नहीं था। शुभंकर पहली बार बना था अप्पू। तो आप कहेंगे भैया उन्नीस सौ बयासी में हुए थे दिल्ली में, तब शुभंकर आया था अप्पू, और एसएससी उससे भी क्वेश्चन पूछ चुका है। ठीक है, क्या बोलोगे? पहला शुभंकर हो गया। और पहली बार महिलाओं ने कब भाग लिया यह भी नोट करेंगे। पहली बार महिलाओं ने भाग, जो महिलाओं ने भाग लिया था वो फ्रांस की महिलाओं ने भाग लिया था उन्नीस सौ में। तो महिलाओं ने पहली बार ओलंपिक में कब भाग लिया? उन्नीस सौ में। और महिलाएं कहां की थी? फ्रांस की। ठीक है, पहली बार का सब कुछ बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट, अब आते हैं ओलंपिक पदक पर, ओलंपिक मेडल्स पर। ये तो सब जानते होंगे ना, गोल्ड मिलता है आपका, सिल्वर मिलता है और फिर ब्रॉन्ज मिलता है। तो सबसे अधिक पदक जो पुरुषों में जीते हैं वो माइकल फ्रेड फेल्प्स ने जीते हैं। कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं। अब मैंने कल आपको पिछली क्लास में इनकी बुक बताई थी, मैं देखना चाहूंगा प्यारे बच्चे, देख करके मत बताना प्लीज। वो सीरियस कैंडिडेट्स जो डिजर्व करते हैं इंस्पेक्टर बनना, ये सिलेक्शन लेना अपना, वो एक बार में जवाब दे दें ईमानदारी से। तो क्या बताई थी माइकल फ्रेड फिलिप्स की बुक? नो लिमिट्स। क्या बताई थी? नो लिमिट्स किसकी बुक है? ये फेल्प्स की बुक है। बहुत बढ़िया, आर एस यादव जी का आंसर आया, बहुत बढ़िया। मंजू यदुवंशी एकदम ठीक है। अंकिता सैनी, अब देख लो कौन कॉपी वाले हैं और कौन नहीं है, ये देख लेना। यही माइकल फ्रेड फिलिप्स है जिनको गोल्डन शार्क के नाम से भी जाना जाता है, गोल्डन शार्क के नाम से भी जिनको जाना जाता है। माइकल फेल्प्स ने अट्ठाईस पदक जीते हैं। कितने पदक जीते हैं? अट्ठाईस। कितने मेडल हैं इनके? बोलेंगे एक बार, अट्ठाईस पदक हैं, जिसमें से तेईस गोल्ड। आप बता सकते हैं भारत को अब तक कितने गोल्ड मिले हैं टोटल ओलंपिक में? कमेंट सेक्शन में लिखो एक बार फटाफट से। भारत ने अब तक, पूरे देश ने कुल कितने मेडल जीते हैं गोल्ड मेडल? देखना चाहूंगा मैं आपके आंसर। अरुण पाठक जी कह रहे हैं दो जीते हैं। अरुण पट्टानाइक कह रहे हैं दस। अरुण पट्टानाइक ये तो अपने फेवरेट अभी है, देवदत्त पट्टानाइक, उनकी फैमिली से हैं क्या? कुछ बच्चे दो कह रहे हैं, कुछ इकसठ कह रहे हैं, कुछ चौदह कह रहे हैं, लेकिन बबलू कुमार यादव जी का आंसर एकदम ठीक है। मंजू यदुवंशी का आंसर एकदम ठीक है।
और, और ना के बराबर बच्चों का आंसर ठीक है, मतलब तुम्हें यही नहीं पता अभी। शालिनी प्रजापति जी बहुत शानदार उत्तर आपने दिया। प्रीति फोगाट जी बहुत बढ़िया, चलो भैया बहुत खूब। तो भारत ने अब तक 10 मेडल जीते हैं, 8 हॉकी टीम ने जीते हैं, इसके अलावा एक अभिनव बिंद्रा जी ने और एक आपका गोल्ड मेडल जीता नीरज चोपड़ा जी ने। ठीक है, टोटल 10 मेडल है। अभी सीखोगे, नहीं जानते आज जान जाओगे। तो 23 गोल्ड, 3 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज। तो 23 गोल्ड याद रखने हैं और कुल पदक याद रखने हैं 28। ये 3 सिल्वर 2 ब्रॉन्ज याद करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। ओलंपिक में 8 पदक जीते थे, किसमें? 2008 के बीजिंग में। ये वही ओलंपिक है जब हमारे अभिनव बिंद्रा जी ने गोल्ड जीता था। ठीक है, मार्क स्पिट्ज का रिकॉर्ड तोड़ा किसने? फेल्प्स ने, क्योंकि मार्क स्पिट्ज ने किसी एक ओलंपिक में 7 पदक जीत रखे थे। किसी एक ओलंपिक प्रतिस्पर्धा में 7 पदक किसने जीत रखे थे? मार्क स्पिट्ज ने। और मार्क स्पिट्ज का रिकॉर्ड तोड़ दिया फेल्प्स ने 8 पदक जीतकर। और यह रिकॉर्ड कब का था? यह 1972 के म्यूनिख ओलंपिक का था, जर्मनी। वो बच्चे एक बार हाथ उठाए जो ये जानते हैं कि इजराइल और फिलिस्तीन के बीच झगड़ा है और झगड़े का क्या कारण है। तो याद रख लेना प्यारे बच्चे, ये जर्मनी में यहां पर फिलिस्तीनी आ गए थे बदला लेने के लिए। आतंकवादी घटना हुई है इस ओलंपिक में, इसके ऊपर एक मूवी बनी है हॉलीवुड में, म्यूनिख। तो 1972 का ये ब्लैक ओलंपिक भी कहलाता है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो हम बात करते हैं किसका रिकॉर्ड था पहले? स्पिट्ज का था 7 पदक का, जो जर्मनी से चला आ रहा था 1972 से, लेकिन वो ब्रेक हुआ कितने सालों के बाद? आप देख सकते हैं प्यारे बच्चे, 36 सालों के बाद वो रिकॉर्ड ब्रेक किया किसने? फेल्प्स ने। 8 मेडल जीते बीजिंग में। सबसे अधिक पदक महिलाओं में किसके हैं? वो है लारिसा लेरिसा लेतिनीना, ठीक है, रूस की हैं। कुल पदक है इनके 18, 9 गोल्ड है, 5 आपके सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज। तो सर्वाधिक पदक जीतने वाली ओलंपिक के इतिहास की महिला कौन है? तो क्या बोलेंगे भैया? लारिसा लेरिसा लेतिनीना रूस की हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि महिला पूछ सकता है आपसे कभी भी। महिलाओं ने ओलंपिक में 1900 से भाग लेना शुरू किया। कब से? 1900 से भाग लेना शुरू किया। सबसे अधिक बार ओलंपिक कहां पर हुए हैं प्यारे बच्चे बताएंगे एक बार? तो सबसे अधिक बार ओलंपिक लंदन में हुए हैं। किसमें हुए हैं? लंदन में 1908, 1948 और 2012 में। इसमें मुझको थोड़ा डाउट रहता है, इसको आप हमेशा चेक कर लेना, इसको मैं हमेशा विभेद में रखता हूं। एक बार आप लोग ओलंपिक की लिस्ट देख करके, नहीं तो मैं देख लूंगा, आपको कल इन्फॉर्म कर दूंगा इसके बारे में। ओलंपिक की लिस्ट देखना आप लोग एक बार, कब कब कहां कहां हुए हैं, ठीक है, ये देख लेना एक बार।
सही है। तो इसमें क्योंकि अब जो अब क्या अगर हम बात करेंगे, क्योंकि अब जापान में इस बार हो गए तो ये काउंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये तीन और चार का इसमें कंफ्यूजन है, एक कैंसिल भी हुए थे इसमें से, चलो वो देख लेंगे, ठीक है। इसको अभी डाउट में रखते हैं थोड़ा, और देख तो मैं आज ही लेता, लेकिन इसके लिए शायद मैं ध्यान नहीं गया और मैं नहीं देख पाया इसको आज। देख लेंगे, आप लोग देख लेना, नहीं तो मैं देख लूंगा, ठीक है। 2021 में ओलंपिक गेम कहाँ हुए थे? टोक्यो में हुए थे, सभी जानते हैं। एक बार कमेंट सेक्शन में बोले टोक्यो में जो ये ओलंपिक हुए ये कौन से नंबर के ओलंपिक थे, कौन से नंबर के ओलंपिक थे? 2024 में जो ओलंपिक गेम होंगे वो कहाँ होंगे? पेरिस फ्रांस में होंगे। 2028 के ओलंपिक गेम कहाँ होंगे? लॉस एंजल्स में होंगे, यूएसए में, एलए में। 2032 के कहाँ होंगे? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होंगे। और 2036 की संभावनाएं हैं, अभी निश्चित नहीं है, लेकिन 2036 की संभावना क्या है कि ओलंपिक पहली बार भारत में होंगे। कहाँ होंगे? भारत में होंगे, ठीक है। सर क्या ओलंपिक एक भी बार इंडिया में नहीं हुआ? नहीं प्यारे बच्चे, अभी तक नहीं हुआ। मैं इसलिए बोल रहा हूं कि पहली बार सार्थक जी 2036 में संभावना है कि भारत में हो, ठीक है। आगे चले, तीन बार ओलंपिक खेल रद्द हुए हैं। कब कब? देखो पहले तो विश्व युद्ध चल रहा था, first world war. First world war आप सारे बच्चे जानते हैं 1914 से 18 हुआ। और सेकंड वर्ल्ड वॉर की अगर हम बात करते हैं वो कब से हुआ? उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के 1945 हुआ। तो पहली बार तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के चलते हुए 1916 जो बर्लिन वाले थे इनको क्या कर दिया गया? रद्द कर दिया गया। 1940 टोक्यो और 1944 लंदन के रद्द कर दिए गए। तो कितनी बार ओलंपिक खेल रद्द हुए हैं कुल? तीन बार। सर्वाधिक पदक किस देश ने जीत रखे हैं? तो अमेरिका ने जीते हैं सबसे ज्यादा पदक, 2634 पदक इन्होंने कुल जीते हैं, जिसमें से 1061 गोल्ड भी सबसे ज्यादा किसके हैं? वो आपका अमेरिका के। तो सबसे ज्यादा किसके हैं? क्या बोलोगे भैया जी? यूएसए के हैं। सर्वाधिक पदक किसके हैं? अमेरिका के हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात, याद रखेंगे, ठीक है। आगे चलेंगे। ओलंपिक में भारत, भारत का ओलंपिक में क्या योगदान है, क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या नहीं बनेंगे, ध्यान से देखना, ठीक है। पहले तो ओलंपिक के बारे में, भारत के बारे में ओलंपिक कमेटी को लिख लो, नोट करेंगे एक बार। राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, राष्ट्रीय क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, National Olympic Committee, National Olympic Committee. अब एनओसी की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, इसको मान्यता मिली है कब? 1924 में। एफिलिएशन कब मिला इसको? 1924 में। लेकिन इसको स्टैब्लिश कब किया गया? स्थापना हुई है इसकी 1927 में। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? नई दिल्ली में है। हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और जब ये पहली बार बनी थी तो इसके पहले अध्यक्ष भी रहे होंगे। राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो पहले प्रेसिडेंट बने थे वो थे दोराबजी टाटा, टाटा फैमिली से दोराबजी टाटा। लेकिन प्यारे बच्चे अगर हम बात करें वर्तमान अध्यक्ष कौन है इसके, ये मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, ये तुमको पता होगा सबको, करंट अफेयर्स जो बच्चे पढ़ते होंगे उनको पता होगा, बताएंगे एक बार। राष्ट्रीय जो वर्तमान अध्यक्ष है, लेकिन मैं पूछूं इसके प्रधान सचिव कौन है वर्तमान ही, वर्तमान प्रधान सचिव, प्रेजेंट चीफ सेक्रेटरी कौन है इसके? वो राजीव मेहता हैं, राजीव मेहता बोलेंगे भाई। अनिल खन्ना कह रहे हैं हम कुछ बच्चे, अनिल खन्ना कह रहे हैं, नहीं भैया अनिल खन्ना नहीं है, अनिल खन्ना नहीं है, गलत, एकदम गलत दोस्त बोलेंगे भाई। थॉमस बाक वो अंतर्राष्ट्रीय हैं, गलत एकदम। ठीक है, गुपचुप दोनों की पीडीएफ डाल देंगे। नीता अंबानी बता रहा है कोई, गलत भाई। तो क्या बोलेंगे इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? मैं बोलूंगा नरेंद्र बत्रा है। कौन है? नरेंद्र बत्रा। क्या बोलेंगे? बहुत बढ़िया, योगेश पाल जी का आंसर एकदम ठीक आया था, अकेले थे ये। आयुष कान्हा जी का आंसर एकदम ठीक आया था, बहुत बढ़िया, बहुत खूब। आगे चलेंगे भाई। क्या बोला मैंने आपसे? ओलंपिक में भारत, तो सबसे पहले नॉर्मन प्रिजार्ड ने ओलंपिक में भाग लिया 1900 में, लेकिन 1900 में तो भारत आजाद नहीं था। तो ये नॉर्मन प्रिजार्ड कौन थे? एथलेटिक्स से रिलेटेड थे, ये एंग्लो इंडियन है। कौन थे ये? एक आंग्लो भारतीय थे, आंग्ल भारतीय जिसको आप बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलेंगे? एंग्लो इंडियन है। सबसे पहले नॉर्मन प्रिजार्ड ने ओलंपिक में भाग लिया 1900 में, एथलेटिक्स से संबंधित थे और क्या जीते? दो सिल्वर मेडल जीते थे। तो नॉर्मन प्रिजार्ड पूछा जाता है, ठीक है। आगे आएंगे। भारत ने 1920 में ओलंपिक में अपने खिलाड़ियों का दल भेजा।
मतलब भारतीयों ने पहली बार अपने खिलाड़ियों का दल कब भेजा? ये 1920 में भेजा। पांच एथलीट गए, कोई पदक जीता क्या? नहीं जी। ओलंपिक में भारत ने कुल पदक अब तक कितने जीते हैं? 35। अगर मैं आपसे पूछूं टोटल नंबर ऑफ मेडल्स कितने हैं भारत के, वो 35 हैं। भारत ने ओलंपिक में 10 गोल्ड, 9 सिल्वर और 16 ब्रॉन्ज जीते हैं। ये संख्या जो थोड़ी देर पूछ रहा था मैं आपसे, वो बताएंगे एक बार, बोलेंगे एक बार, क्या बोलेंगे? 35 हैं। नरेंद्र बत्रा, या फिर आपका क्या बोलोगे? Hello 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 hello, तो क्या बोलेंगे? ओलंपिक में भारत ने कुल पदक कितने जीते हैं? 35। कभी गलत नहीं करना। 10 क्या है? गोल्ड मेडल है और 16 सिल्वर मेडल नहीं है, 16 ब्रॉन्ज मेडल है। और प्यारे बच्चे 9 क्या है आपके? सिल्वर मेडल है। ओके, आगे चले। हॉकी में कुल पदक भारत के कितने हैं? हॉकी में आप कहेंगे भैया जी 12 टोटल है और 8 क्या जीते हैं हमने? गोल्ड जीते हैं, एक सिल्वर जीता है हमने, सॉरी एक सिल्वर जीता है और 3 जीते हैं हमने क्या? ब्रॉन्ज। इसका मतलब समझ गए ना, एक क्रम से गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज। आवाज आ रही है मेरी? एक बार बताएंगे। आवाज नहीं आ रही है मेरी? देखना एक बार, कमेंट सेक्शन दिखाएं एक बार। कोई दिक्कत? चलो आगे आए। तो क्या बोलेंगे? हॉकी में कुल पदक कितने हैं? 12, 8 और एक 9, 3 12। कुश्ती के पदक, कुश्ती के पदक कितने हैं? कुश्ती में जीते हैं हमने 3 और 4, लेकिन 3 क्या है हमारे? क्या गोल्ड है कोई? नहीं जी, ये तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि गोल्ड तो भारत के 8 तो हो गए कहां? 8 तो हो गए हमारे कहां पर आपके हॉकी में, और एक गोल्ड है हमारा शूटिंग का अभिनव बिंद्रा, और एक है भाला फेंक का वो नीरज चोपड़ा जी का। तो कुश्ती में कोई नहीं है, कुश्ती में 3 सिल्वर हैं और 4 ब्रॉन्ज हैं, 3 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज हैं। ठीक है। हॉकी टीम का ओलंपिक में प्रदर्शन कैसा है?
क्या कह रहे हैं? अनिल खन्ना है वर्तमान में सर अध्यक्ष, नरेंद्र बत्रा जी ने इस्तीफा इस्तीफा दे दिया इन्होंने। तो इसके बारे में प्यारे बच्चे फिर मुझे अपडेट नहीं है, देख लेना आप एक बार। श्योर कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं बच्चे ए के फोर्टी सेवन, के शर्मा, अनिल खन्ना, बहुत बढ़िया। तो भैया ये अनिल खन्ना जी कर लेना, देख लेना, लेकिन श्योर मुझे नरेंद्र बत्रा जी का पता है। क्या बोलेंगे? अनिल खन्ना, अनिल खन्ना, बहुत बढ़िया, थैंक यू, बहुत खूब भाई, ठीक है, वेरी गुड। कार्तिक पवार कह रहे सर नरेंद्र बत्रा जी ने इस्तीफा दे दिया है, बहुत ठीक, ठीक है, पक्का देख लेना बेटा। <laughs> हाँ ये श्योर कर लेना एक बार, ठीक है, क्योंकि करंट का इसका मुझे पता नहीं है। हॉकी टीम का ओलंपिक में प्रदर्शन कैसा है? तो 1928 एम्स्टर्डम में पहला गोल्ड जीता। क्या बोलेंगे? हॉकी टीम ने, ये हटाओ साइड से, ये स्क्रीन स्क्रीन क्या खोल रखी है, बंद करो ये, हाँ अब ठीक है। क्या बोलेंगे? 1928 एम्स्टर्डम में क्या मिला? पहला गोल्ड मिला भारत को। 1932 में जीता है, 1936 में जीता है, 1948 सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर पूछूँ 1928 से पूछे गए या 1948 से, सबसे ज्यादा पूछे गए हैं 1948 से। क्यों जी? कौन बच्चा बताएगा कि 1948 से ज्यादा क्यों पूछे गए? क्योंकि 1948 पूछेगा आपसे स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के बाद पहला गोल्ड मेडल, जो पहला गोल्ड जीता वो कब जीता था दोस्त? वो जीता था आपका 1948 में। ठीक है जी, आगे चलेंगे। 1932, 1936, 1948, 1952, देखो गैप आया कहीं पर 28, 32, 32, 4, 36, और आप लोग देखोगे 40 और 44 के तो ओलंपिक हुए ही नहीं, तो जीतते कैसे? तो ये ओलंपिक नहीं हुए। फिर 48 में, फिर 52 में, फिर 56 में गैप आया यहां पाकिस्तान से 1960 में। 1964 फिर जीते और 1980 मास्को में जीते। और ये मेरे दोस्त हमारा अंतिम पदक भी था। अभी हमने पढ़ा था ना जब टोक्यो में कितने सालों के बाद भारत ने हॉकी में कोई पदक जीता था, तो 1980 मास्को के बाद अब टोक्यो में हमने जीता। कितने सालों के बाद? 41 सालों के बाद जीता। कितने सालों के बाद दोस्त? 41 सालों के बाद हमने ये पदक जीता।
और यहां पर याद रखेंगे मेजर ध्यानचंद जी को जाना जाता है आपका ओलंपिक के लिए खेले जाकर के ओलंपिक में। तो मेजर ध्यानचंद जी के बारे में क्वेश्चन ये मैं आपको हमेशा बताता हूं कि इनके जन्म पर हम क्या मनाते हैं, खेल दिवस मनाते हैं। प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी थे मेजर ध्यानचंद जी। अच्छा, ये तो राष्ट्रीय खेल दिवस है, मुझे एक बार बताइए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में बच्चे बोलेंगे। अंतर्राष्ट्रीय जो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे है, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो आप कहेंगे भैया जी वो मनाया जाता है 6 अप्रैल को। कब? 6 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, अंकिता सैनी जी का सबसे पहले उत्तर आता हुआ, बहुत खूब। कोई दिक्कत? एकल स्पर्धा में पहला स्वर्ण भारत ने कब जीता है? एकल का मतलब टीम नहीं है, एक तो होता है टीम, भाई हॉकी की कैसे खेल रही है, टीम खेल रही है पूरी टीम, लेकिन एकल का मतलब है अकेले के दम पर। तो अकेले के दम पर मतलब अकेले जीतने वाले गोल्ड मेडल कौन है? वो अभिनव बिंद्रा है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, दिल्ली पुलिस क्वेश्चन पूछती है बार बार ऐसे ही छांट करके। जो बच्चे दिल्ली पुलिस देंगे वो देखेंगे भारत के ओलंपिक के वर्षों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अभिनव बिंद्रा जी ने गोल्ड मेडल कब जीता था। जैसे कर्णम मल्लेश्वरी से उन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया कि कर्णम मल्लेश्वरी ने कांस्य पदक कब जीता था, तो वर्ष 2000। क्या बोलेंगे? अभिनव बिंद्रा 2008 बीजिंग में क्या 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग के खिलाड़ी हैं। लेकिन ये तो हो गया गोल्ड। अगर हम बात करें सिर्फ मेडल की, गोल्ड की बात ना करें, मैं बोलूं एकल प्रतियोगिता में सबसे पहला पदक ये भारतीय पहलवान थे केडी जाधव। क्या बोलोगे? केडी जाधव। ये हेलसिंकी में जीते थे। कहां पर हुआ था ओलंपिक? हेलसिंकी में जीते थे, हेलसिंकी में। ठीक है, हेलसिंकी में। ऐसे ही प्यारे बच्चे मैं आपसे पूछ लूं, प्रथम महिला कौन है भारतीय? फटाफट से बताएंगे। प्रथम महिला जिन्होंने रजत पदक जीता, क्या जीता? सिल्वर मेडल जीता। या मैं आपसे पूछ लूं प्रथम महिला, गोल्ड तो नहीं जीता अभी किसी महिला ने, प्रथम महिला जीतेंगी, प्रथम महिला जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज बोल दूं या बोल दूं एनी मेडल, कोई भी एक पदक सबसे पहले जीतने वाली महिला कौन है? तो क्या बोलोगे ब्रॉन्ज के लिए या कोई भी पदक जीतने वाली पहली कर्णम मल्लेश्वरी है। कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी।
इन्होंने जीता था बच्चे सन 2000 में। कहां पर? सिडनी में ओलंपिक हुए थे। कहां पर? सिडनी ओलंपिक में इन्होंने जीता था। और सिल्वर जीतने वाली पहली कौन है? ये पीवी सिंधु हैं। पीवी सिंधु इन्होंने जीता था 2016 के रियो जो ओलंपिक हुए थे, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। तो याद रखेंगे पहले मेल कौन है गोल्ड जीतने वाले व्यक्तिगत स्पर्धा में अकेले, तो वो है अभिनव बिंद्रा। और पहला गोल्ड जीता टीम ने 1928 में। और अगर मैं बात करूं पहला कोई भी मेडल जीतने वाला पुरुष कौन है, वो केडी जाधव है 1952 में। और महिला कौन है कोई भी पदक जीतने वाली, वर्ष 2000 में कर्णम मल्लेश्वरी, उनको कांस्य मिला था। लेकिन रजत पदक जीतने वाली पहली महिला कौन है? तो आप कहेंगे जी भैया रजत पदक जीतने वाली पहली महिला कौन है, तो पीवी सिंधु हो गई। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं रजत पदक जीतने वाले पहले पुरुष कौन है? रजत पदक जीतने वाले एकल प्रति, प्रतिस्पर्धा में जीतने वाले पहले मेल कौन है, पुरुष कौन है पहले? तो क्या बोलोगे? राज्यवर्धन सिंह राठौड़। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ शूटिंग के लिए कब मिला था? 2004 में। और 2004 में प्यारे बच्चे कहां पर हुए थे आपका? एथेंस में। राज्यवर्धन सिंह राठौड़, बहुत खूब, बहुत शानदार। तो ये सारी चीजें याद रखेंगे। वापस आते हैं 2012 में जो ओलंपिक हुए, पिछले वालों से क्वेश्चन पूछ लेता, 2012 में ओलंपिक लंदन में हुए, भारत को 6 पदक मिले। विजय कुमार जी शूटिंग के लिए, सुशील कुमार कुश्ती के लिए, योगेश्वर दत्त कुश्ती के लिए, ये तीन थे सिल्वर मेडल। ये तीनों क्या हैं? ये सिल्वर मेडल थे। और प्यारे बच्चे गगन नारंग, साइना नेहवाल और एक नाम नहीं लिखा हुआ मैरी कॉम जी हैं, इनको मिले हैं तीन कांस्य। गगन नारंग, साइना नेहवाल बैडमिंटन के लिए और मैरी कॉम 51 केजी दिल्ली पुलिस 2020 कांस्टेबल में क्वेश्चन पूछा गया, मैरी कॉम ने अपना, और 2017 मैंने बोला कुछ क्वेश्चन तो दिल्ली पुलिस के सेम रिपीट थे, 2017 दिल्ली पुलिस में क्वेश्चन में पूछा गया कि मैरी कॉम ने जो अपना पदक जीता वो किस वेट कैटेगरी में जीता। ये पता है क्यों पूछा? एसएससी कलाकार तो है, मैरी कॉम खेलती है 48 वेट कैटेगरी में, किसमें? 48 में। पहली बार ऐसा हुआ कि ओलंपिक में खेली आपका 51 में, तो 48 ऑप्शन में था, तो बच्चा तो 48 लगाएगा ना, क्योंकि वो 48 वेट के लिए जानी जाती हैं। ठीक है, याद रखेंगे। तो मैरी कॉम 51 केजी में खेली है, बात याद रख लेना। 2016 जो रियो डी जेनेरियो हुआ, मैंने अभी बोला पीवी सिंधु सिल्वर और साक्षी मलिक 58 केजी वेट कैटेगरी में इन्होंने जीता है। पहली भारतीय महिला कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी है, जिन्होंने कांस्य जीता सन 2000 में वेट लिफ्टिंग में, भारोत्तोलन में। यह भी आपको पता होना चाहिए। कब? सिडनी ओलंपिक 2000 में। स्वतंत्र भारत की पहली महिला एथलीट कौन बनी? स्वतंत्र भारत की प्रथम महिला एथलीट, ये भी जब ही गई आपकी जब केडी जाधव ने पदक जीता था, नीलिमा घोष, 1952, 1952 हेलसिंकी। तो बहुत दिन के बाद महिला पदक में हमको सफलता मिली है हेलसिंकी उन्नीस सौ बावन में। अब आते हैं हम जो विंटर ओलंपिक्स हैं, शीतकालीन ओलंपिक खेल। इसमें क्या होता है, जो ओलंपिक खेल होते हैं, दो मुख्य ओलंपिक खेल, उनके मध्य होते हैं शीतकालीन ओलंपिक खेल। ठीक है, जैसे 2016 में ओलंपिक हुए और 2020 में, हालांकि कोरोना की वजह से टोक्यो वाले 2021 में हुए। तो 2016 और 2020 के बीच में क्या था, 2018। ऐसे ही फिर चार वर्षों के बाद, ये भी चार वर्षों के अंतर पर होते हैं, जैसे ओलंपिक होते हैं चार वर्षों के अंतर पर, 18 के बाद 22, 22 के बाद 26। तो शीतकालीन ओलंपिक में कौन सी होते हैं, ये आइस गेम्स होते हैं। सबसे पहले शीतकालीन खेल कहां हुए, ये इंपॉर्टेंट है। फ्रांस में हुए 1924 में। कहां हुए? 1924 में सैमनिक्स फ्रांस में हुए। तो पहले शीतकालीन खेल कहां हुए थे? ठीक है, ये बात याद रखें। 2022 के शीतकालीन खेल बीजिंग में। अब मुझे बताएं 2026 के जो विंटर Olympic Games है ये कहां होंगे, फटाफट से बताएंगे। 2026 के जो शीतकालीन खेल है ये कहां होंगे? तो आप कहेंगे भैया जी 2026 में इटली, ये भी नोट करके रखना। 2026 के कहां होंगे? इटली। चलो भाई, भारत 1964 में शीतकालीन खेल प्योंगयांग दक्षिण कोरिया में हुए थे। कब हुए थे भारत में? क्या बोलोगे? भारत नहीं, शीतकालीन खेल प्योंगयांग दक्षिण कोरिया में शामिल हुआ था। तो भारत शामिल कब हुआ? 1964 में। भारत 1964 में क्या बोलोगे, शीतकालीन खेलों में भाग लेता है। ठीक है, तो ये यहां से हटा करके ये कर लेंगे।
1964 में शीतकालीन खेल कहाँ हुए? दक्षिण कोरिया। और भारत ने 1964 के शीतकालीन खेलों में भाग लिया। टोक्यो ओलंपिक कब हुए? 2021 में। मुझे बताएंगे कौन से ओलंपिक थे, इकतीसवें कि बत्तीसवें? तो आप कहेंगे भैया ये कौन से ओलंपिक थे जो पीछे हुए थे 2016 रियो में, वो थे इकतीसवें। ये कौन से थे? बत्तीसवें ओलंपिक थे, बत्तीसवें ओलंपिक। तो बत्तीसवें ओलंपिक थे। टोटल एथलीट कितने थे? 11,326। कितनी टीम ने भाग लिया? 206 ने। ये करंट अफेयर्स में आपने खूब पढ़ा होगा। इवेंट्स तीन सौ उनतालीस हुए। सोनवीर सर ने आपको पढ़ाया होगा करंट में बार बार। ये इवेंट कितने हुए हैं? तीन सौ उनतालीस हुए हैं। 23 जुलाई 2021 से 8 अगस्त 2021 तक। शुभंकर कौन था इसका? मराइतोवा, नीचे देख लो फोटो में। और ओलंपिक के लिए जो बोली लगाई थी, बोली लगती है ओलंपिक, जब ये लोग किसी भी देश को देंगे ना कि भाई आप ओलंपिक, तो उसके लिए बोली लगाई जाती है। तो बोली किस किस ने लगाई थी? टोक्यो, मैड्रिड और इस्तानबुल ने। लेकिन मिला किसको था? टोक्यो को। मसालधारी कौन थी? ये बोलेंगे भैया नाओमी ओसाका ने मसाल संभाल रखी थी इस बार जापान से, नाओमी ओसाका। उद्घाटन किसने किया था इस बार के ओलंपिक का? नारुहितो, जो जापान के सम्राट हैं। बहुत इंपॉर्टेंट। क्या बोलोगे? उद्घाटन किसने किया था? ये नारुहितो ने, जापान के सम्राट हैं। नए खेल कौन-कौन से शामिल हुए थे इस बार ओलंपिक में? स्केटबोर्ड, ये हम कई बार पढ़ चुके हैं इन चीजों को, मैं पहले पिछले साल से पढ़ा रहा हूं तुमको इसको स्टैटिक जीके में। क्लाइंबिंग और कराटे, क्या बोलोगे? क्लाइंबिंग और कराटे, जानते हो ये सारे फैक्ट? सबसे ज्यादा पदक किसने जीते इस बार? इस बार के ओलंपिक में टोक्यो में एमा मैकॉन ने, ऑस्ट्रेलिया की तैराक है, चार गोल्ड जीते और तीन सिल्वर जीते, जी सॉरी तीन ब्रॉन्ज जीते, चार गोल्ड जीते और तीन क्या जीते इन्होंने? ब्रॉन्ज जीते। भारतीय ध्वजवाहक कौन रहा इस बार ओलंपिक में? मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम, उद्घाटन के टाइम पर जब शुरुआत हुई, लेकिन समापन पर ध्वजवाहक कौन था? तो बजरंग पूनिया थे। कौन थे? बजरंग पूनिया थे दोस्त, ठीक है, बजरंग पूनिया। पदक तालिका की बात करते हैं इस बार के 2021 टोक्यो की। सबसे ज्यादा पहले स्थान पर कौन रहा? अमेरिका। टोटल पदक 113, गोल्ड उनतालीस। गोल्ड के हिसाब से पता चलता है पहले पर कौन है, टोटल पदक से कोई मतलब नहीं है, जिसके गोल्ड ज्यादा वो पहले पर। चाइना अड़तीस, जापान सत्ताईस, चौथे पर ब्रिटेन और रूस रहा पांचवें पर, और भारत अड़तालीसवें स्थान पर रहा। एक बार बोलो, भारत कभी इसमें प्रथम स्थान पर आएगा? यस और नो?
बोलेंगे एक बार। चलो सर, सोनवीर सर ने आधे से ज्यादा स्टैटिक जीके याद कर सकती है। बहुत खूब, बहुत शानदार। करंट अफेयर्स में सारी स्टैटिक जीके ऐड की जा सकती है बड़े आराम से, बड़े अच्छे से, फैक्चुअल, क्योंकि वहां मान के चलो कल कुछ होगा नासा में तो हम नासा पढ़ा सकते हैं वहां, कल कुछ इसरो में कुछ घटित होगा नहीं तो इसरो पढ़ा सकते हैं। बल्कि करंट अफेयर्स स्टैटिक जीके साथ में जोड़ने का उससे बेहतर बेजोड़ तरीका कोई हो नहीं सकता, सबसे बेहतर तरीका। फिफ्टी परसेंट नहीं हंड्रेड परसेंट वहां से कवर हो सकती है स्टैटिक जीके। बहुत बढ़िया, वक्त सबका आता है, अवश्य आएगा। यस यस, हाँ भैया आएगा। चलो देशभक्त से लग रहे हो। <laughs> भारत के कुल पदक कितने रहे इस बार 2021 में? सात रहे, एक गोल्ड, दो सिल्वर, वन टू का फोर, वन टू फोर। सबसे पहला पदक किसने जीता था? मीराबाई चानू। वेट कैटेगरी जरूर याद रख लेना, उनचास केजी भारोत्तोलन। कौन सा मेडल जीता इन्होंने? सिल्वर। रवि दहिया कुश्ती में सिल्वर। पीवी सिंधु बैडमिंटन में कांस्य। और पीवी सिंधु एक अकेली ऐसी खिलाड़ी हैं, ऐसी महिला खिलाड़ी हैं जिन्होंने सिल्वर और ब्रॉन्ज दोनों जीत रखे हैं। गोल्ड आना इनका बाकी है अभी। क्या बोलोगे? सिल्वर भी और ब्रॉन्ज भी। अभी बताया था ना मैंने आपको, सिल्वर इन्होंने पिछले रियो में जीता था और पहली रजत पदक जीतने वाली महिला भी है, सिल्वर मेडल जीतने वाली। लवलीना बोरगोहेन 69 केजी में इनको क्या मिला? कांस्य पदक मिला। बजरंग पूनिया कांस्य पदक 65 केजी में। बड़ी उम्मीदें थी इस बार की गोल्ड जीतेंगे, अगली बार जीतेंगे, कोई दिक्कत नहीं। चलो आएंगे, क्या बोलेंगे? Hockey team, hockey team captain कौन है? मनप्रीत सिंह। और बच्चे कांस्य कितने साल बाद जीता हमने? 41 साल के बाद जीता है। कितने साल के बाद जीता है? 41 साल के बाद जीता है। ठीक है, कोई दिक्कत? और हॉकी टीम मनप्रीत सिंह कितने साल के बाद ब्रॉन्ज जीता हमने? मास्को, अभी बताया तो मैंने, मास्को में कब ओलंपिक हुए थे? 1980 में। ठीक है, आगे चले। और अंतिम मेडल कौन सा था हमारा? नीरज चोपड़ा जी का गोल्ड जीता, रिकॉर्ड याद रख लेना है। और इसी दिन क्या मनाया गया? 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया गया। क्या बोलेंगे? भाला फेंक दिवस मनाया गया। ये अंतिम था हमारा, ये याद रखेंगे। ठीक है, और एक छोटा सा करेक्शन करना क्लास में। करेक्शन ये है कि जो शीतकालीन ओलंपिक लिख रहे थे ना हम, शीतकालीन ओलंपिक जैसे हमने लिखा भारत ने, देखें अपनी कॉपी में, भारत ने भाग लिया 1964 में पहली बार, तो 1964 में स्लाइड में लिखा हुआ है, 1964 में लिखा हुआ था प्यारे बच्चे दक्षिण अफ्रीका। तो दक्षिण अफ्रीका 1964 में नहीं हुए, दक्षिण अफ्रीका में हुए शीतकालीन खेल पिछले वाले, क्या बोलेंगे, पिछले वाले 2018 वाले शीतकालीन खेल। ये आप करेक्शन कर लेंगे, ठीक है। और बड़े ध्यान से पढ़ना, जनरल चीजें हैं, बार-बार परीक्षाओं में पूछी जाती रहेंगी। अपना ख्याल रखिए, मिलते कल की क्लास में, ठीक है। और कल हम लोग ऐसी गेम्स को पढ़ा रहे होंगे और आज तक हम गेम्स को लेकर के आएंगे, सारी ट्रॉफी पढ़ेंगे, सारे मेडल्स पढ़ेंगे, कि जो रिकॉर्ड्स हैं सारे क्रिकेट के हों, आप देखते हो क्रिकेट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो सब पढ़ रहे होंगे। अपना ख्याल रखिए बहुत सारा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।